नमस्कार डीवी नियूस में आपका स्वागत है केंद्री, क्रशी मंत्री और मधिप्रदेश चुनाव समीती के सायोजग नरेंदर सिंग तोमर परिवार सहित पहुचे हैं सिबनी मालबा इस्थानी रेस्ट हाउस में भाजपा पधादी कारी और कारेकरताओं ने स्वागत किया है नरेंदर सिंग तोमर एक निजी कारेकरम में हिस्सा लेने के लिए सिबनी मालबा पहुचे हैं यहाँ पर वह शिपपूर इस्थित चांदगर कुटी में हिरापूर वाले महाराज जो की उनके गुरू हैं उनका आशिरवाद दर्शन करने और उनसे आशिरवाद लेने के लिए सिबनी मालबा पहुचे हैं अब पर इस्थानी प्रशासन के द्वारा चाक चौबंद व्यवस्ताएं की गई हैं सिबनी मालबा में रेस्ट हाऊस में केंद्रिय क्रशी मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर ने भाजपा के पदादीकारी और कारिकरताओं से मुलकात भी की भासपा कारी करताओं ने केंद्री मंत्री का गर्म जोसी के साथ स्वागत किया आपको बताते चले शिबनी मालवा शिपपूर के दारशने किस्थान चांदगर कोटी में चतुरमास को लेकर हीरापूर वाले महाराज का आगमन हो रहा है जो की केंद्री मंत्री नरीन्दर सिंग् तोमर के गुरू भी है उनका आशिरवाद लेने के लिए पूरे परिवार सहित एक दिन के लिए नरेन्दर सिंग् तोमर सिबनी मालवा में निजी प्रबास पर रहेंगे और चांदगर कोटी में महराज जी से मिलकर उनका आशिरवाद लेंगे आपको बता दे कि हाल ही में केंडरी क्रशी मंतरी नरेंड सिंग तोमर को मधिप्रदेश चुनाओ समीती का सायोजग भी बनाया गया है जिसको देखते हुए इस्थानी भाजबा कारेकर्टाओं में जोश देखा जा सकता है निजी प्रवास होने के कारण उन्होंने मीडिया से बात करने से मना कर दिया जिसके बाद इस्थानी नगरपाली का अध्यक शुरीते जेन ने केंड्रिय क्रशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर के परिवार के पुष्टी कर जानकारी दी सिबनी मालवा से अरुन कश्यप की खास खबर और भी खास जानकारी के लिए बने रहें टीवी न्यूस पर झाल